अभी तोड़ा formula के बारे में देखते हैं आपन, excel के अंदर, for example, 120 और यह 100 होए, बराबर, तो formula के लिए सबसे पहले equal to दालो, 2-3 तरीके है, इसको अपने को, इनों का difference वालूं बरने का है, click करो, control इसको भी click करो, sorry, control Z, okay, click के है, फिर minus, फिर इसको click करो, enter, बराबर, अब इसके अलावा अगर अपने को, इसको, plus करने का, दोनों को add करने रहा, equal to, इसको click करो, plus की sign दालो, इसको click करो, enter, दोनों add हो गया, और, equal to दाल की अगर आप हो, इसको की location भी लिखते है, for example, B1, minus, B2, enter, B2, sorry, equal to, B2, minus B3, तो यह आगया, बराबर, अब यही फॉर्मूला हर दाना चाहिए, तो बार बार लिखते हैं नहीं बढ़ने का, इसको click करिए, plus sign pair drag किये, पराबर, आगया, 160 में से 130 या 30, तो फॉर्मूला अपने आपको सब जगा अपलाई करतेगा, इसके अरावा अगर अपनों पूरी line को plus करने का है, equal to be sign डालो, एक तरीका तो यह equal to be sign डाले आप उन, फिर यह, फिर इसको plus करके फिर इसको select करो, plus करो फिर इसको select करो, तो आशे बहुत लेंडी हो जाएंगा है, इसका एक shortcut तरीका है, equal to be sign डालो, s लिखो, इसको बोलते है function, अपने को चाहिए, sum, sum, इस पर click किये, बराबर, अब अपनों कोई in sub का चाहिए न, click करके drag करो, इस अब हो गया, sorry, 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 so click करो, equal to s, sum, sum इसके अंदर कहीं पर है, यह रहा, double click करो, click, drag, enter, बराबर, सबका total आगया, अगर इसको अगर divide करना है, so h, cell न आई है, equal to दालो, cell को select करो, divide की sign दालो, 2 से करना है, enter, यह divide हो गया, बराबर, अब यह समझ लो, अपने दुकान के कुछ profit की या, खाते की सहले, यह cheat है, जन्वरी के अंदर profit 20 रुपिया, फरवरी में 30, यहनी फरवरी तक कितना हो गया, 50 हो गया, 230, और फिर March के अंदर 50, 23, 200 हो गया, इस तरह से अपने को भरना है, उसका एक सिंपल तरीका है, इस पर किलिक करो, equal to, B4, बराबर, enter मार दो, हो गया है, फिर इसमें आओ, equal to, B, इसको select करो, plus, इसको select करो, enter मारो, हो गया है, बराबर, 20 और 30, 50 रुपिया profit, तो इसको drag करके, यहां तक लेके आओ, 50, 50, 100, 100, 50, 100, 500, 215, 215, 215, और 80, 295, पराबर, अब यह अपने ग्रोथ इन profit, percentage में देखने गया है, percentage increase बता रहे हैं, 20 रुपे का ता दंदा, यहां 30 रुपे का हो गया, यहीं 20 से 10 रुपे यादा हो गया, यहीं के 10 रुपे बढ़ गया, 50 परसेंट, तो equal to दालो यहां पर, bracket open, select, minus, select, bracket close, divide by, before, enter, अब इसको select करो, यहां percentage लिखा है, click करो, 50 परसेंट बढ़ गया, यहां बराबर, को drag करते जाओ, इदर 67 बढ़ा, इदर बढ़ा गया, 50 पिछले महीने, इस महीने भी 50 परसेंट, यहीं 0 परसेंट, इसके अंदर आप उन्हें, absolute percentage देखेंगे, इसका formula equal to, sorry, equal to, इसका percent देखना, 10 टका salary समझ लो, इन सबके increase होनी है, को select करो, star, 10% increase हो रही बराबर, plus, enter, दस्टका बढ़ दे, और अगर यह चेक करना है कि 500 का दस्टका कितना होता है, तो equal to, click, star, 10%, enter, बराबर, अब अगर मैं इसको drag करके नीचे लेके आता हूँ न, तो कुछ नहीं हो रहा है, बराबर, 200 का 200 आ रहा है, इसका इतना ही आ रहा है, मतलब, क्यों formula अपला है, हो रहा नहीं हर जगा, अगर मैं को हर जगा हो formula चीए एक बार में, तो मुझे का करना पड़ेगा, equal to, click, star, percent, plus, sorry, click, star, percent, फिर F4, फिर plus, फिर यह, enter, बराबर, एक बार और बराता हूँ, equal to, यह, star, percent, percent, F4, plus, यह, enter, एक दस, परस, हो गया, अपका दस, दस, परसेंट उसमें, add होके, answer, आ गया, auto sum देखना है अभी अपने को, गिसल को select किया, auto sum बोला, enter मारा, इस सब का total amount add होके, इहर पर, आ गया, बराबर, अगर यहाँ चाहिए, यहाँ रखके, auto sum बोलो, enter मारो, इस सब का, sorry, यहाँ चाहिए, अपने को बराबर, auto sum बोला, तो यह कौन सा add कर रहा है, उपर वाला, लेकिन अपने को चाहिए नहीं, तो नीचे वाला click करके drag करो, enter मारो, सब का total amount इधर पर आ गया, बराबर, सेम इधर पर, auto sum बोलो, enter मारो, पूरो का total amount यहाँ पर लिखके आ गया, यहाँ पर अगर आपने auto sum डालेंगे, उपर का लिखके आ रहा है, अपने को यह भी editor ने साथ में, control दबाओ, सारे select करो cell, enter मारो, यहाँ पर हो गया, उसके अलावा, अभी for example, अपने को इन सब का add यहाँ पर चाहिए, auto sum, बराबर, इस सब का total यहाँ पर यहाँ पर अड़िया, उसने, इस सब का total यहाँ पर यहाँ पर अड़िया, similar यहाँ पर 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 यहा sell लिए या फिर डायरेक यहां पर drop down menu में गए average enter सबका total और एक दो तीन चार पाँच से इसको divide कर दिए इसके अलावा भी और कुछ है यहां पर count numbers कितने numbers हैं यहां पर enter 5 है एक दो तीन चार पाँच बराबर इन सारों को भी सरक करो या फिर हां सॉरी एक दो तीन चार पाँच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा count numbers 6 क्योंकि यह number उपर के नहीं है नीचे के number है वराबर इसके अलावा इन सब के अंदर cell के अंदर अपने को देखना है कि सॉरी सब cell के अंदर सबसे बड़ा लख कौन सा है बारा number सबसे बड़ा है मराबर इसके अलावा सबसे छोटा कौन सा है वो भी देख सकते हैं आपन मिनिममम पे जाके छे number सबसे छोटा है इसके अलावा और कुछ है नहीं अजिम करो इस अब cell के अब यहां बताना अबनों को सबसे जालरी किसकी है equal to max bracket close enter सबसे जादा कुंसी है अदार इसके अलावा भी आपन कर दो इसके अलावा direct यहां से भी कर सकते है sum sorry max select करो enter मारो उसके जादा salary किसकी है 1000 वाले कि है same यहां पे भी कर सकते है यह तो min लिखो यह पिर यहां जाओ minimum select enter million salary किती है सब रुपे की है उसके बात है median या नी medium salary या फिर average उसके लिए equal to m जिरा median double click मारो इस पे इसको select करो enter मारो 550 बराबर इसके अलावा इसको भी यहां से कर सकते हैं इसको click करो median या नी average यह होता है average पर जाओ सब को select करो enter मारो 550 बराबर एक है second largest यानी सबसे जारा तो यह है इस से कम वाली कौन सी है अभी तो 10 जारे तो मुह दिखके आ रही है हजारों से लोगे तो फिर उसके लिए उसके लिए उसके लिए भी एक simple दरीगा है equal to dollar L पहरा दिखर है large double click इसर कॉमा second चीन आपने को two enter 900 बराबर अब for example अपने को fifth large salary देखना है उसके लिए equal to L double click select cell कॉमा five enter highest कॉन सी है 600 अली आप